आप देख रहे हैं भोजपूर दर्शन न्यूज खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेला आइकॉन को दबाई न्यूज को देखने के लिए करोना के दूसरी लहर में ना जाने कितने लोग अपने परिवार को हो दिया है करोना की गाल में भोजपूर के भी कई लोग समा गया हैं करोना ने किसी को नहीं छोड़ा करोना से हर लोग परिशान भी हो शरकार भी अपने स्वास्त के लिए को बहतर बनाने के लिए कोई कसर छोड़ना नहीं चाहा हर प्रकार की सहता करने के लिए सरकार भी आगया आया है लेकिन उसकी पावजूद भी सरकार स्वास्त यूजना पर प्रती वर्ष करोर रुपे खर्च करती है लेकिन स्वास्त ब्यवस्था की पूर यह तरारी के करत उप स्वास्त किंद्रे खोल रहा है यह स्वास्त केंद्र बया कर रहा है कि स्वास्त ब्यवस्था पूरी तरफ खत्म हो चुका है हमारी संबादाता ने कड़ी मेहनत कर तरारी के करत उप स्वास्त केंद्र का जैजा लिया जिसे देखकर आप भी हैरां हो जाएंगे जब भी इस उप स्वास्त किंद्र का उद्गाटन हुआ होगा तो ग्रान्नों में काफी उमी जगी होगी कि अब बेहतर स्वास्त के लिए भटकना नहीं पड़ेगा पर इस स्वास्त किंद्र में आप साफ देख तके हैं कि इलाज रूम में मविशी का चारा रखा हुआ है साथ ही इस किंद्र में देखने को ऐसा लगता है कि आज तक इस उप स्वास्त किंद्र का ताला कभी खूला ही नहीं भले ही एक दूसरे रूम में टेबुल बोर्ट या बया कर रहा है कि किसी न किसी डॉक्टर नर्स की तैनाती जरूर होई होगी पर यह करत का उप स्वास्त किंद्र अपनी बदहाली पर आंसु बहा रहा है देखना यह होगा कि कब ये इसकी बदहाली की आशु दूर होगी और कब होगा इस उपकरत उपस्वास्त किंद्र का तालात खुलेगा यह तो सिवल सर्जन, बिधायक और आला अफसर ही बता पाएंगे